हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के सत्रह अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे, इसलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। तो इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों। देखिए जैसे कि प्रश्न हम लोगों के सामने दिया गया है कि lupt sankhya ज्ञात करें, यानी मिसिंग नंबर से संबंधित प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है वहां पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा दोस्तों, यही बात आपको बताना। और भी प्रश्न है, देखिए श्रृंखला को पूरा करें, एक सीरीज है, जैसे ये जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है वहां पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा दोस्तों, यही बात आपको बताना है। और भी प्रश्न है, देखिए हाथ का संबंध जिस प्रकार से कलाई लिखा है तो उसी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है दोस्तों, और इन चारों ऑप्शन में से यहाँ पर दो ऑप्शन है, आगे फिर आपको दो ऑप्शन दिखेगा। तो इसी तरीके के प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे दोस्तों। अलग अलग चैप्टर्स इस video में प्रश्न को शामिल किए हैं। टोटल सत्रह प्रश्न है जो कई बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है, क्योंकि कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो हमेशा पूछे जाते हैं और जो एजेंसियां कंडक्ट करा रही है बिल्कुल अभी इसी तरीके के पैटर्न को फॉलो किया है और बार बार एग्जाम में रिपीट कर रहे हैं। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का दो सौ सड़सठ है दोस्तों, जिसने पार्ट दो सौ छियासठ तक नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके video सेक्शन में देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट रिपीटेड प्रश्न के हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से क्या करा और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC के एस्पायरेंट हो, bank, railway, CGL, LP technician, DFCCIL, MTS, CHSL, CPO, SSC, GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IB, SSC stenographer, DRDO। यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो बिहार सचिवालय, Bihar police, UPSI, Delhi head constable, Rajasthan police, Haryana SSC, patwari, LIC, MTS, havildar, forest guard, MP police, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह video सभी एग्जाम के लिए दोस्तों, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी एग्जाम के लिए, जितने भी सरकारी एग्जाम है सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये देखिए जैसे यहाँ पर हम लोगों के सामने लिखा है कि हाथ का संबंध जिस प्रकार से क्या लिखा है दोस्तों, कलाई, तो उसी प्रकार से देखिए जैसे दिया गया है कि हाथ का संबंध जिस प्रकार से कलाई लिखा है तो उसी प्रकार से ये दोनों क्वेश्चन मार्क की जगह क्या क्या आएगा दोस्तों, यही बात आपको बताना है। तो आप जल्दी से आप ट्राई करके देखिए दोस्तों अपने से, क्या आप इस तरीके के प्रश्न कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो ये देखिए आपको बताते हैं यहाँ पर हुआ क्या है कि जिस प्रकार से हाथ का हम लोगों का यानी कि हाथ जो होता है दोस्तों उसके ऊपरी वाला भाग कलाई होता है, तो उसी प्रकार से जिस प्रकार से पाए यहाँ पर हम लोगों का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों, चारों ऑप्शन में से यहाँ पर देखिएगा तो पैर का यानी कि ऊपर वाले भाग को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, टकना, टकना कहते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर गलती करेंगे, कोई ये लगा रहे हैं, कोई वो लगा रहे हैं, बस अभी हाल ही के एग्जाम में पूछा है और लगभग स्टूडेंट इस प्रश्न का आंसर गलती कर रहे हैं क्योंकि उसको तरीका ही नहीं मालूम आखिर कैसे करेंगे। जो एजेंसियां कंडक्ट करा है बिल्कुल इस प्रश्न का आंसर फोर को दिया है। कैसे देखिए, जिस प्रकार हाथ हम लोगों का कलाई से जुड़ा हुआ होता है उसी प्रकार से यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, पैर जो है हम लोगों का जो पैर होता है वो पैर जो है टकना से जुड़ा होता है, यानी पैर जो देख रहे हैं नीचे वाला के जो ऊपर जो होता है उसी को क्या बोलते हैं दोस्तों, टकना। जिस प्रकार हाथ देख रहे हैं, हाथ जो है आपका उस कलाई से क्या होता है, जुड़ा हुआ होता है, यानी अंगुली के जस्ट ऊपर वाला जो हिस्सा है दोस्तों, यानी कि अंगुली सब पांचों अंगुली के ऊपर उसी को हम लोग इधर यहाँ कलाई हो जाएगा। उसी प्रकार पैर के ऊपर वाला जो इधर हो जाएगा टकना हो जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर सही होगा। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसीलिए थोड़ा सा समय लेकर आपको समझा दिए, नहीं तो यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट गलती कर देते हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने दूसरा नंबर क्वेश्चन दिया है, काफी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया है। जैसे यहाँ पर लिखा है दोस्तों, ये देखिए पांच लिखा है, जो जो सीरीज दिया है दोस्तों, एक श्रृंखला दिया है, पांच है, उसके बाद हम लोगों के सामने सात है, उसी प्रकार से नौ है, उसके बाद ग्यारह है, उसके बाद हम लोगों के सामने तेरह है, और यहाँ पर क्या है दोस्तों क्वेश्चन मार्क। ये देखिए आपको तरीका बताते हैं सबसे शॉर्ट सबसे सरल की कैसे करेंगे। आखिर पांच से यदि सात पे आएंगे तो क्या करना होगा, तो देखिए सीरीज में यहाँ पर दो जोड़ना होगा। उसी प्रकार से नौ से ग्यारह पे जाएंगे तो कितना जोड़ना होगा, प्लस दो जोड़ना होगा। उसी प्रकार से यानी सात से नौ पे और नौ से ग्यारह प्लस दो, उसी प्रकार से ग्यारह से तेरह पर प्लस दो। तो आगे हम लोग क्या जोड़ देंगे दोस्तों, प्लस दो जोड़ देंगे। तो जैसे ही प्लस दो जोड़ेंगे तेरह के बाद चौदह, यानी कि यहाँ पर क्या आना चाहिए, पंद्रह आना चाहिए। इस जगह पर क्या आएगा दोस्तों, पंद्रह। किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका समझना है, प्रश्न को रटना नहीं है किस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न हम लोगों के सामने दिया गया है तीसरा नंबर क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जा चुका है। करा कि lupt sankhya ज्ञात करें, यानी मिसिंग नंबर से संबंधित प्रश्न दिया गया दोस्तों। ये जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है वहां पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा दोस्तों, यही बात आपको बताना है। तो देखिए आप उनको बताते हैं कि इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का कैसे किया जाएगा कि आखिर इन सभी छोटा संख्या को क्या करें, जोड़ के या गुना करके जो ये बड़ा वाला संख्या लिखा है उसी प्रकार से पाँच हो गया, दो हो गया, चार हो गया, क्या करेंगे जो बड़ा संख्या बन जाए, यानी अंदर वाला छः है, तीन है, चार है और दो, क्या करेंगे। हो सकता है जोड़ के लिखा होगा, हो सकता है गुना करके, स्क्वायर करके या कुछ करके ऐसा सोचना होगा, तभी आप इस प्रश्न का आंसर कर सकते हैं। तो हम आपको तरीका बताते हैं दोस्तों यहाँ पर कैसे इस प्रश्न का आंसर होगा और किस तरीके से हम लोग इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए उसने क्या किया दोस्तों, यानी कि सब संख्या को जैसे ये देखिए यहां से लेते हैं, एक हो गया, उसके बाद हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। उसी प्रकार से हम लोगों के सामने तीन हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा। तो इस सबको आप क्या कर लीजिए, ब्रैकेट में जोड़ लीजिए और गुना कर लीजिए दोस्तों तीन से। तो ये तीन कहाँ से आया था, अपने मन से, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए जैसे ही जोड़ेंगे दोस्तों तो हम लोगों का कितना हो जाएगा, ये देखिए चार एक पाँच तीन आठ दो क्या हो जाएगा दोस्तों, दस हो जाएगा। देखिए ना, जैसे ही जोड़ देंगे तो हम लोगों का कितना आ जाएगा दोस्तों, दस आ जाएगा। और दस में जैसे ही गुना तीन कर देंगे तो हम लोगों का कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो देखिए वही तीस यहाँ पर लिखा है कि नहीं लिखा है, बिल्कुल लिखा है। तो उसी प्रकार से इसका निकालना है तो इसका कर लीजिए दोस्तों। ये देखिए जैसे ले लेंगे हम लोग ब्रैकेट के अंदर में दो ले लेंगे, उसके बाद हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा, और प्लस क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ब्रैकेट बंद और गुना क्या, तीन, कहाँ से तीन आया अपने मन से, जैसे ही जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये देखिए पाँच दो सात चार ग्यारह और तीन क्या हो जाएगा दोस्तों, चौदह हो जाएगा। देखिए ना, आप जैसे ही जोड़ेंगे तो इसको कितना हो रहा है दोस्तों, हम लोगों के सामने चौदह हो रहा है। तो चौदह और गुना क्या कर लेंगे, तीन कर लेंगे, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बयालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर गुना कर लीजिए दोस्तों, आपका कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। देखिए यही बयालीस यहाँ पर लिखा है कि नहीं। तो उसी प्रकार से जिसका निकालना है दोस्तों आप उसका निकाल सकते हैं। ये देखिए यानी सब संख्या को ले लीजिए, जैसे यहाँ पर हो जाएगा हम लोगों के सामने तीन हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, अब प्लस क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब ब्रैकेट बंद करके गुना क्या कर देना दोस्तों, तीन कर देना। तो कितना हो जाएगा, ये देखिए छः तीन नौ और नौ पाँच चौदह चार क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए जैसे लिखा हम लोगों के सामने, बस बात को समझना है कि क्या क्या है। ये देखिए पाँच चार नौ छः पंद्रह तीन अठारह, तो अठारह को जैसे ही हम लोग गुना कर देंगे किससे, तीन से, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अठहत्तिया चौवन हो जाएगा। यानी कि ये जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है वहां पर क्या आएगा, चौवन आ जाएगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया, लगभग स्टूडेंट यहाँ पर धमाधम स्किप कर दे रहे हैं क्योंकि उसको तरीका ही नहीं मालूम है आखिर कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। तो यहाँ पर बता दिए, यानी सब संख्या छोटा वाला संख्या को जोड़ के और अपने मन से तीन से गुना किया। काहे तीन से आप गुना किए, क्योंकि हम लोगों को अंदर में पुराना था तीस, तो देखिए पहला वाला में तीन से, तो उसी प्रकार से बयालीस पुराना था, तो इसमें भी देखिए सब जोड़ के तीन, अगर एक में तीन से गुना किए तो सब में तीन तीन से गुना करेंगे, अगर एक में दो से किए तो सब में दो दो से, ऐसे आपको सोचना होगा अपने मन से। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने, कह रहा है कि कौन सा शब्द निम्नलिखित शब्द के अक्षरों का से नहीं बन सकता है। यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, कभी दो तरीके से प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों, कभी बनाया जा सकता है कभी नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक एक आपको इसमें क्या देखना है, वर्ड देखना है। जैसे ई ए आर टी एच तो मिल रहा है ई, उसके बाद ए भी मिल रहा है, आर टी एच, हाँ ई तो बनाया जा सकता है। उसी प्रकार H E A R T, देखिए एच भी मिल रहा है, ई भी मिल रहा है, ए आर टी, ई भी बनाया जा सकता है। उसी प्रकार से जी ई ए आर, तो देखते हैं कहाँ मिल रहा है हम लोगों के सामने, हाँ जी भी मिल रहा है, उसके बाद ई भी मिल रहा है, उसके बाद देखिए ए भी मिल रहा है, आर भी, ई भी बनाया जा सकता है।
उसी प्रकार से यहाँ पर देखा जाए दोस्तों कि जी ए आर एम, तो यहाँ पर हम लोगों को पता चल चुका है कि कौन सा नहीं बनाया जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर फोर नहीं बना। और यहाँ पर बताना होगा कि आखिर कैसे आप करेंगे ऑप्शन नंबर फोर, तो यहाँ पर बोलेंगे कि एम का प्रयोग किया है, यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों, एम का प्रयोग किया, और वहां पर कहीं हम लोगों का एम नजर, ई देखिए E N T H N O G R A P H I C, कहाँ हम लोगों का एम नजर आ रहा है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस आपको तरीका समझ लेना यहाँ पर हुआ क्या और कैसे इस प्रश्न का आंसर किया जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट दोस्तों, देखिए यहाँ पर कैसे आठ गुना आठ करेंगे तो क्या हम लोगों का बहत्तर हो जाएगा। तो उसी प्रकार से कह रहा है छः गुना छः कीजिएगा तो बयालीस हो जाएगा, सात गुना सात कीजिएगा छप्पन हो जाएगा। तो उसी प्रकार से कह रहा है पाँच गुना पाँच कीजिएगा तो आपका क्या होगा, क्वेश्चन मार्क है, काफी इंपॉर्टेंट आपको बताना है। तो जल्दी से आप video को पॉज कर लीजिए और अपने से बनाने का प्रयास कीजिए, आपसे हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये देखिए हम आपको बताते हैं कि उसने कैसे आठ गुना आठ बहत्तर किया। तो यहाँ पर ये देखिए आठ गुना आठ कर देंगे दोस्तों तो हम लोगों का क्या हो जाएगा, ये देखिए आठ गुना आठ करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा, चौंसठ में आठ जैसे ही जोड़ देंगे दोस्तों तो हम लोगों का क्या हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। बस बात को आपको समझना है, रटना नहीं है कि इस तरीके के प्रश्न को कैसे किया। उसी प्रकार से देखिए छः गुना छः कुछ भी नहीं, ये देखिए छः गुना क्या कर देंगे दोस्तों, छः कर देंगे, छः के क्या हो जाएगा छत्तीस, और छत्तीस में जैसे ही छः जोड़ देंगे तो हम लोगों का कितना हो जाएगा दोस्तों, बयालीस हो जाएगा। देखिए ना, बस आपको तरीका को समझने का प्रयास कीजिए कि यहाँ पर कैसे किया है और कैसे हम इस प्रश्न का आंसर करेंगे। उसी प्रकार से देखिए सात गुना सात, तो यहाँ पर कर लेंगे दोस्तों सात गुना सात क्या हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। उनचास में जैसे ही सात यही वाला जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, छप्पन हो जाएगा। तो उसी प्रकार से हम लोगों से पूछा है पाँच गुना पाँच का, क्या आप नहीं कर सकते हैं, यानी इसका पूछा जा रहा है तो यहाँ पर कर लीजिए, यानी पाँच गुना पाँच तो क्या हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हो जाएगा। अब पच्चीस में क्या करेंगे, वही संख्या जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तीस हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे यहाँ पर हुआ क्या दोस्तों, यानी कि दोनों संख्या को गुना करके फिर वही संख्या जोड़ दिया, दोनों संख्या गुना करके वही संख्या। और भी आप लॉजिक लगा सकते हैं, ऐसा नहीं कि बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर ये लगाएंगे कि आठ के बदले यहाँ पर क्या ले लेंगे दोस्तों, एक आठ के बदले नौ ले लेंगे, उसी प्रकार एक छः के बदले सात ले सकते हैं, तो वैसे भी कर सकते हैं, आपका आंसर यही आएगा, ऐसा नहीं कि आंसर कुछ अलग आ जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने छठा नंबर क्वेश्चन दिया है, काफी इंपॉर्टेंट, ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट। देखिए यहाँ पर भी बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देंगे क्योंकि उसको तरीका नहीं मालूम है, तो इसलिए ये देखिए यहाँ पर लिखा है ए और बी क्या है दोस्तों, भाई है, तो यहाँ पर कर लेते हैं दोस्तों, यानी कि ए और बी जो है भाई, यानी कि ए जो है बी का भाई, तो इस जगह पर बना लेते हैं, एकदम निसंदेह हम लोगों का बन जाएगा। ये देखिए।
यहाँ पर कर लेते हैं दोस्तों, ए जो है हम लोगों का क्या कर रहा है कि ए जो है हम लोगों का बी का भाई है, तो इस जगह पर बी बना लेते हैं और ए जो है बी का क्या है दोस्तों भाई। पुरुष जेंडर के लिए आप प्लस लगा देंगे और महिला जेंडर के लिए माइनस। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा है ए जो है बी का भाई है। उसके बाद देखिए सी जो है हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों, सी जो है ए की माँ है, यानी सी जो है यहाँ पर क्या कर रहा है दोस्तों, सी जो है हम लोगों का ए की क्या है दोस्तों माँ है, तो माँ है तो महिला जेंडर यहाँ पर हो जाएगा। उसी प्रकार से फिर आगे लिखा है डी जो है सी का क्या है दोस्तों पिता है, यानी कि डी जो है सी का क्या है दोस्तों हम लोगों का पिता है, तो यहाँ पर कर लीजिए पुरुष जेंडर के लिए प्लस। देखिए कैसे कैसे कह रहा था, साफ साफ लिखा है ए जो है बी का भाई, तो देखिए ए जो है बी का भाई, सी जो है ए की माँ है, तो यहाँ पर कर दे। उसके बाद डी जो है सी का पिता है। उसके बाद देखिए फिर हम लोगों के सामने क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर लिखा है ई जो है हम लोगों का बी का पुत्र है, यानी ई जो है दोस्तों हम लोगों का क्या है तो बी का क्या है दोस्तों पुत्र है, तो पुत्र है तो पुरुष जेंडर लगा देंगे। तो उसी प्रकार से कह रहा है कि बताइए डी का जो है ई से क्या संबंध है, तो हम लोगों से कहां से पूछा जा रहा है दोस्तों, यानी डी का जो है हम लोगों का कह रहा है ई से, यानी यहां से पूछा जा रहा है दोस्तों कि डी का जो है ई से क्या संबंध है। ई देखिए तो ई दोनों तो इसका यानी कि हम लोगों का बी क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर ई यानी कि इस तरीके से पिता उसका यानी कि वहां पर माता इस तरीके से आएगा। तो इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी कि परनाना हो जाएगा। देखिए साफ साफ इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए साफ साफ लिखा है कि डी का ई से क्या संबंध है, तो ए और बी भाई हुआ, तो भाई हुआ तो यानी कि सी हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर अगर देखा जाए तो सी हम लोगों का दादी हो जाएगा और दादी का जो हम लोगों का पिता हो जाएगा दोस्तों, यानी कि या तो परनाना बोल सकते हैं या हम लोगों का क्या हो सकता है दोस्तों पर दादा हो सकता है। दो तरीके से यहाँ पर लिख भी देते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा हम लोगों का पर दादा भी हो सकता है, यानी कि जो भी आपका ये कि परनाना या परदादा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बता दिए कि इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ही क्या होगा, सही होगा। जो एजेंसियां कंडक्ट करा रही बिल्कुल इस प्रश्न का आंसर दिया। देखिए ना इस तरीके से क्या है, यानी कि दादा का जो दादा होगा तो उसको आप क्या बोलेंगे, परदादा ही बोलेंगे, तो वहां पर जैसे उस तरीके से लिखा है। तो इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट तरीका को आप समझने का प्रयास कीजिए, आप रटिए नहीं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने सातवां नंबर क्वेश्चन। ये देखिए यहाँ पर जैसे डायरेक्शन से दिया गया है दिशा वाले प्रश्न, ये देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर बता देना चाहते हैं कि इस साइड में हम लोगों को पूर्व लेना है, इसके जस्ट अपोजिट में क्या लेना है दोस्तों, पश्चिम लेना है, और जस्ट इसके ऊपर में हम लोगों को क्या लेना है, उत्तर लेना है, और जस्ट नीचे इसको क्या लेना है दोस्तों, दक्षिण लेना है। तो इस तरीके से जैसे ही आप प्रश्न करेंगे तो आपका आधा प्रश्न क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। यानी कि इधर पूरब, इसके जस्ट अपोजिट पश्चिम, ऊपर में उत्तर और नीचे क्या दोस्तों दक्षिण। ये देखिए अब जैसे जैसे कह रहा है डायग्राम वैसे वैसे कर दीजिए। कह रहा है कह रहा है कि आप सीधे पूर्व की ओर जा रहे हैं तो ठीक है, सीधे हम लोग क्या करें पूर्व, उसके बाद आप क्या करेंगे कि दाईं ओर मुड़ेंगे, तो ठीक है, यदि हम यहाँ से देखिए पूर्व की ओर ले जाते हैं, पहले क्या करते हैं दोस्तों पूर्व की ओर ले जाते हैं, तो पूर्व की ओर ले गए, उसके बाद कह रहे हैं कि दाईं ओर मुड़ेंगे, तो दाईं ओर किधर मुड़ेंगे, इस साइड मुड़ जाएंगे, यहाँ पर देखिए इधर मुड़ दिए, दाईं ओर मुड़ गए, उसके बाद फिर से आप दाईं ओर मुड़ जाते हैं, तो यहाँ पर फिर से देखिए इधर हो जाएगा दोस्तों, दाईं ओर मुड़ जाते हैं। उसके बाद कह रहा है कि फिर से आप बाईं ओर मुड़ जाते हैं, तो बाईं यानी कि हम लोगों को उधर दायां नीचे हो जाएगा, यानी कि इधर हो जाएगा, तो नीचे वाला दिशा कौन सा हो जाएगा दोस्तों, दक्षिण दिशा हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस तरीका को आप समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ, अगर आप नहीं समझे एक बार तो फिर से समझ लीजिए। देखिए एक आदमी पूर्व की ओर जा रहा था, इधर चला गया, फिर कह रहा है कि उसके बाद हम लोगों का दाईं ओर मुड़ता है, तो दाईं किधर हो जाएगा, इस साइड, उसके बाद कह रहा है फिर से दाईं ओर मुड़ता है तो इधर दायां हो जाएगा, उसके बाद फिर से कह रहा है हम दोस्तों हम लोगों का बाईं ओर मुड़ता है तो इधर बाईं हो जाएगा, यानी कि नीचे की ओर, तो नीचे की ओर कौन सा दिशा होगा, दक्षिण दिशा हो जाएगा। आप अभी बना के देखिए, आपसे बिल्कुल हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। दायां बायां जहां पर मुंडी है यानी तीर का निशान है वहां पर मुंह रखिए और दायां हाथ देखिए बायां हाथ देखिए, बिल्कुल आपका तीर के जैसे में आप खड़ा होइए, बिल्कुल आपको दायां बायां समझ आएगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, सही होगा। और यहाँ बता भी दिए हैं कि पूरब किधर लेना, पश्चिम किधर लेना, उत्तर किधर, दक्षिण किधर। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने आठवां नंबर क्वेश्चन दिया, देखिए कोडिंग डिकोडिंग से दिया गया, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं, जैसे हम लोगों के सामने जिसका कोड दिया उसका लिख लीजिए। जैसे ये देखिए यहाँ पर लिखा है कि ई, उसके बाद हम लोगों का एन, उसके बाद टी, उसके बाद आर और क्या लिखा है दोस्तों वाई। तो इसका कोड क्या है, देखिए एक लिखा है, उसके बाद दो लिखा है, उसके बाद हम लोगों के सामने तीन लिखा है, चार लिखा और पाँच, एकदम सिंपली दे दिया। उसी प्रकार से इसका दिया है कि एस, उसके बाद टी, उसके बाद हम लोगों के सामने ई, उसके बाद ए और डी और क्या दोस्तों वाई। तो इसका कोड क्या क्या दिया है, यानी कि इसका कोड लिखा है दोस्तों, यानी कि देखिए नौ लिखा है, उसके बाद हम लोगों का तीन लिखा है, उसके बाद एक लिखा है, उसके बाद सात लिखा है, उसके बाद आठ लिखा है, उसके बाद क्या लिखा है पाँच। तो आपसे पूछा किसका है, ये देखिए यहाँ पर सर हम लोगों के सामने पूछा है, यहाँ पर लिख लेते हैं ए, उसके बाद डबल आर, तो यहाँ पर डबल आर, उसके बाद ए डबल आर ई, उसके बाद हम लोगों के सामने एस और क्या है दोस्तों टी। तो इसका निकालना है तो क्या आप इसका नहीं निकाल सकते हैं, निसंदेह निकाल सकते हैं। कैसे, ए का देखिए क्या लिखा है, तो ए के लिए यहाँ पर क्या प्रयोग किया है, सात का प्रयोग किया है, तो ए के लिए क्या लिखा जाएगा सात। उसी प्रकार से आर के लिए, तो देखिए आर कहाँ मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पर मिल रहा है, आर के लिए चार का प्रयोग किया, तो आर के लिए क्या हो जाएगा चार चार। उसी प्रकार से ई, ई के लिए वहां पर देखिए एक का प्रयोग किया, एकदम यहाँ पर लिखा है कि ई के लिए क्या प्रयोग किया उसने, एक का प्रयोग किया। ई, ई के लिए यहाँ पर ई देखिए यहाँ पर आप कैसे कर रहे हैं, ई के लिए हम लोगों का एक, तो आप सात कैसे लिख रहे हैं, यहाँ पर ई के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोगों का एक हो जाएगा। देखिए ना ई के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, एक हो जाएगा। उसी प्रकार से एस के लिए देखिए कहाँ मिल रहा है, एस के लिए क्या दोस्तों नौ का प्रयोग किया है, और टी के लिए क्या प्रयोग किया है, तीन का प्रयोग किया है। तो देखिए कहाँ मिल रहा है, चौहत्तर इकतालीस और तिरानवे, हाँ तो ऑप्शन नंबर आपका ए मिल रहा है, क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। बस तरीका समझना दोस्तों, प्रश्न को रटना नहीं है कि इस तरीके के प्रश्न आए तो कैसे करेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने नवा नंबर क्वेश्चन दिया है। कई बार इस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए। देखिए करें दिए गए उत्तर अंक के पहुंच, क्या करें दिए गए उत्तर अंक तक पहुंचने के लिए अनुक्रम के वास्ते उचित चिन्ह का प्रयोग करें। तो ठीक है, उचित चिन्ह का प्रयोग करते हैं, आखिर कैसे इस प्रश्न का आंसर किया जाएगा ये देखिए। तो यहाँ पर जैसे हम लोगों के सामने पहला ऑप्शन आप उठा के देखिए क्या क्या आप इस तरीके के प्रश्न को सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो जैसे यहाँ पर लिख देंगे इकतीस, उसके बाद गुना, उसके बाद हम लोगों के सामने एक सौ इक्कीस, उसके बाद हम लोगों के सामने भाग। यहाँ पर अगर ऐसे करेंगे तो क्या हम लोगों का हो पाएगा? ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर लिखा है। बहुत सारा स्टूडेंट इस प्रश्न का आंसर नहीं कर पाएंगे क्योंकि इस प्रश्न क्या कर दिया दोस्तों, घुमा कर लिख दिया है। तो देखिए बस आपको तरीका समझना दोस्तों कि इस प्रश्न का आंसर कैसे किया जाएगा। देखिए आपको हम बता देते हैं कि इस प्रश्न का आंसर कैसे किया जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है अगर आप उठाएंगे पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन तो नहीं होगा, बल्कि इस प्रश्न का आंसर आप कैसे करेंगे तो ऑप्शन नंबर फोर से होगा। कैसे होगा ये देखिए यहाँ पर लिखना होगा इकतीस, उसके बाद ये देखिए बता देते हैं कि उसके बाद माइनस, उसके बाद हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का एक, यहाँ पर भागा हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा दो, उसके बाद हम लोगों का प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों वन, अब बराबर क्या सोलह। क्योंकि यहाँ पर देखिए ये जो एक एक सौ इक्कीस इस तरीके से सटा कर लिख दिया है, इसी वजह से बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूजन कर रहे हैं कि आखिर आप कैसे इस प्रश्न का आंसर करेंगे। तो यहाँ पर यही दिक्कत हो रहा है दोस्तों कि आखिर होगा तो होगा कैसे। अगर इस तरीके से देखा जाए कि अगर यहाँ पर इस तरीके से करेंगे तो देखते हैं होता है कि नहीं होता है। जैसे इकतीस, उसके बाद हम लोगों के सामने भागा, जैसे हम लोगों के सामने हो जाएगा दोस्तों दो। तो ठीक है सर यहाँ पर कर लेते हैं, और करने के बाद हम लोगों का सोलह आ रहा है कि नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर जैसे करेंगे दोस्तों कि एक बट्टा हम लोगों का क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो ठीक है इकतीस, उसके बाद हम लोग जैसे कर लिए दोस्तों कि इकतीस अब माइनस हम लोगों का क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो ठीक है इकतीस एक, और यहाँ पर बट्टा में अगर दो कर देंगे तो ठीक है बट्टा में जैसे ही दो कर देंगे अब प्लस क्या कर देंगे दोस्तों वन कर देंगे। तो आखिर कैसे होगा सर, यहाँ भी तो यही दिक्कत हो रहा है कि आखिर करेंगे तो करेंगे कैसे इस प्रश्न का। तो देखिए इस प्रश्न का आंसर भले ही देखिए दोस्तों यहाँ पर एक अनुक्रमिक क्रिया के वास्ते उचित चिन्ह का प्रयोग करना होगा, ये बात यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि देखिए अगर आप बोडमास का रूल लगाएंगे तो नहीं हो पाएगा, अगर आप ऐसे करेंगे तो नहीं हो पाएगा। लेकिन इस प्रश्न का आंसर कैसे करना होगा, देखिए इकतीस माइनस एक और यहाँ पर भागा दो आप प्लस क्या करेंगे वन करेंगे तो हम लोगों का आंसर सोलह आ जाएगा। कैसे, ये देखिए यहाँ पर अगर जैसे ही इसको आगे बढ़ाएंगे दोस्तों तो आपका ये देखिए इकतीस में एक घटा देंगे तो हम लोगों का तीस हो जाएगा, तीस और भागा दो प्लस क्या करेंगे वन करेंगे तभी हम लोगों का सोलह आ सकता है। ऐसे तीस में भागा दूंगे तो क्या देंगे पंद्रह हो जाएगा, यानी दो से प्लस एक तो क्या हो जाएगा दोस्तों देखिए सोलह आ जाएगा। तो इस तरीके से आप करेंगे तो इस प्रश्न का आंसर आप फोर दिया था, लेकिन इस तरीके से उसने किया, लेकिन यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आखिर पता नहीं आखिर कैसे होगा कि सर आप बोडमास के रूल का नियम का पालन कहाँ कर रहे हैं। लेकिन आपको अगर आंसर पुराना है तो इस तरीके से चलना है, अन्यथा आप क्या कर सकते हैं कि प्रश्न क्या है सर गलत है, आप ऐसे कह सकते हैं। लेकिन जो एजेंसी कंडक्ट कराई थी दोस्तों इसको इस तरीके से उसने सॉल्यूशन किया हुआ था, इसीलिए हम बता देना चाहते हैं आप ये नहीं कह सकते हैं कि आप गलत बोल रहे हैं। यहाँ पर इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर दिया था। तो यहाँ पर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न क्या कर रहा है और काफी इंपॉर्टेंट, आप अंत तक बने रहिए, हो सकता है एक दो क्वेश्चन में आपको समझने में दिक्कत हुआ हो, लेकिन आप अंत तक बने रहे, सभी चैप्टर से क्वेश्चन देखने को मिला। कह रहा है कि आप प्रश्न आकृति कौन सा उत्तर आकृति में हम लोगों का उत्तर आकृति में छिपे हुए हैं। तो ये देखिए ये जो फिगर देख रहे हैं कहाँ पर दिख रहा है, तो इसमें दिख रहा है क्या, तो यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर कहीं नहीं दिख रहा है, इसमें भी नहीं दिख रहा है, यहाँ पर अगर देखने इसमें भी नहीं दिख रहा, बल्कि कहाँ दिख रहा है दोस्तों, ये देखिए इस तरीके से, उसके बाद इधर से, उसी प्रकार से यहाँ पर इधर से, उसी प्रकार से ये देखिए हम लोगों का कहाँ पे दिख रहा है। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। देखिए बस तरीका समझना है, प्रश्न को रटना नहीं, वही कह रहा है कि प्रश्न आकृति कौन सा उत्तर आकृति में हम लोगों का छिपे हुए हैं। तो इस प्रश्न का आंसर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका फोर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। देखिए आकृति हूबहू हम लोगों का कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर आपका फोर में क्या है, छिपा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने ये देखिए इस तरीके के प्रश्न अभी करवा चुके हैं, फिर हम लोगों के सामने देखिए इस तरीके के प्रश्न आया, लेकिन वहां पर देखिए एक अलग था, यहाँ पर क्या है दोस्तों एक अलग है, लेकिन तरीका है देखिए ये बन जाएगा कि L का अर्थ क्या है दोस्तों प्लस, तो आप बनाइए तो देखते हैं आपसे बनता है कि नहीं। M का अर्थ क्या है दोस्तों माइनस, उसी प्रकार से N का अर्थ क्या है दोस्तों गुना, उसी प्रकार से P का अर्थ क्या है हम लोगों के सामने भाग, आपसे बन जाना चाहिए जहां तक हमको उम्मीद है। तो उसी प्रकार से दो, उसके बाद N, N के जगह गुना लेने के लिए चार, L के जगह क्या लेने के लिए कहा है तो प्लस, उसके बाद इक्कीस, उसी प्रकार से P, तो P के जगह क्या लेने के लिए कहा है तो भाग लेने के लिए कहा और तीन, उसी प्रकार से M, तो M के जगह माइनस, उसके बाद छः, बस इसी को आप सॉल्व कर देंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए चार दूना आठ, पहले काम होगा यानी भाग का, ये देखिए यहाँ पर ती इक्कीस में तीन से भागा देंगे तो क्या होगा सात होगा, माइनस क्या हो जाएगा छः हो जाएगा, तो आठ सात कितना हो जाएगा दोस्तों, इसको एक लाइन सॉल्व कर देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा आठ सात पंद्रह माइनस क्या दोस्तों हम लोगों का छः, तो जैसे ही घटा देंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों नौ हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर देखिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। लेकिन वो प्रश्न में वहां पर क्या किया था, बोडमास रूल का नियम का पालन नहीं करके एक अलग तरीके से उस प्रश्न का आंसर दिया था, लेकिन यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न हम लोगों के सामने दिया है दोस्तों बारह नंबर क्वेश्चन, ये भी प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट, यहाँ भी बहुत सारा स्टूडेंट कंफ्यूजन होंगे। करे कि उस युग्म को चुनिए जो दिए गए अंकों के सेट के समान है। तो ये देखिए आपको बताते हैं कि इस प्रश्न का आंसर कैसे है। जैसे यहाँ पर हम लोगों का सोलह, उसके बाद हम लोगों के सामने छत्तीस, उसके बाद चौंसठ। तो आपको video को पॉज करके ट्राई करना होगा कि आखिर आप कैसे कर रहे हैं। तो हम आपको बताते हैं यहाँ पर क्या क्या दोस्तों, उसने इसको चार का स्क्वायर है, ई क्या है दोस्तों हम लोगों का छः का स्क्वायर है और ई क्या है दोस्तों आठ का स्क्वायर है। तो देखिए ई यानी कि यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों यानी एक तरीके से हम लोगों का क्या है स्क्वायर क्या है और कैसे स्क्वायर, ये देखिए छः चार के बाद क्या है छः यानी प्लस दो का वृद्धि। उसी प्रकार से ये देखिए छः के बाद आठ तो यहाँ पर प्लस दो का वृद्धि क्या है, यानी एक तरीके से हम लोगों का क्या क्या है दोस्तों उसने वृद्धि करके इस तरीके से लिखा, लेकिन समान संख्या का। तो उसी प्रकार से यदि हम लोग पहला ऑप्शन यहाँ पर उठाएंगे तो क्या हम लोगों का हो रहा है क्या, अगर पहला ऑप्शन उठाएंगे तो देखिए यहाँ पर जैसे हम लोग ले लेते हैं चार, उसके बाद हम लोगों का नौ, उसके बाद एक सौ चवालीस, तो समान संख्या में वृद्धि होना चाहिए। जैसे दो दो हो सकता है, कभी कोई तो में चार चार हो सकता है, कोई में छः छः, तो यहाँ पर ई तो हम लोगों का दो का स्क्वायर है, उसके बाद तीन का स्क्वायर है, ई बारह का स्क्वायर, तो क्या समान संख्या का वृद्धि होगा? नहीं, पहला ऑप्शन हम लोगों का कोई भी हालत में नहीं हो सकता। तो दूसरा ऑप्शन उठा के देखिए दोस्तों और करके देखिए आपका हो रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पर हम लोगों के सामने सोलह ले लिए, उसके बाद हम लोगों के सामने एक सौ ले लिए, उसके बाद यहाँ पर ले लिए दोस्तों दो सौ छप्पन। तो देखते हैं कि इसी तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, नियम का पालन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कि ऐसे कर रहा है। तो देखिए सोलह जो है हम लोगों का चार का क्या है दोस्तों स्क्वायर है, उसके बाद ये एक सौ जो है दस का स्क्वायर है, उसी प्रकार से ई जो है दोस्तों हम लोगों का दो सौ छप्पन सोलह का स्क्वायर है। तो देखिए यहाँ पर यदि आप उठाएंगे दोस्तों तो आपका एकदम हो जाएगा कि चार के बाद हम लोगों के सामने दस हुआ तो देखिए प्लस छः का वृद्धि, उसी प्रकार से दस के बाद सोलह हुआ तो प्लस छः का वृद्धि, यानी समान संख्या में वृद्धि हुआ। तो इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा क्या होगा, सही होगा। काफी इंपॉर्टेंट, लगभग स्टूडेंट धमाधम स्किप कर दिए कि सर हमसे होगा ही नहीं, हम कैसे कर पाएंगे, ऐसे ऐसे कमेंट करने लगते हैं क्योंकि उसको तरीका ही नहीं मालूम कि आखिर कैसे होगा। जिस प्रकार से देखिए क्वेश्चन में यानी दो दो का वृद्धि समान संख्या का वृद्धि, तो उसी प्रकार से इसमें छह और छह का वृद्धि होगा। यहाँ खोजने बैठने बैठ गए हैं कि वहां भी दो दो का ही वृद्धि होगा, तो ऐसे कीजिएगा तो आप देखिए एक का ऑप्शन नहीं निकलेगा। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी समान संख्या का वृद्धि हो सकता है, जैसे वहां दो दो हुआ, तो इसमें क्या दिया दोस्तों छह छह। काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो लगभग स्टूडेंट स्किप कर देते हैं, ऐसे प्रश्न देखते ही बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न हम लोगों के सामने तेरह नंबर क्वेश्चन दिया गया है। देखिए जैसे दिया गया दोस्तों अगला प्रश्न हम लोगों के सामने तेरह नंबर क्वेश्चन करा है, दिए गए शब्दों में कौन सा शब्द कोश में तीसरे स्थान पर आएगा, यानी डिक्शनरी में रखना है दोस्तों, यानी डिक्शनरी में पहले ये वर्ड आएगा कि ये वर्ड आएगा कि किस तरीके से आपको रखना, वही करा है कि तीसरे स्थान पर कौन सा आएगा। तो देखिए आपको बताते हैं दोस्तों इस प्रश्न का आंसर कैसे करेंगे। सबसे पहले आप कॉमन देखिए क्या क्या मिल रहा है, तो सर यहाँ पर हम लोगों का कॉमन देखिए एस मिल रहा है, इसमें भी एस मिल रहा है, इसमें भी एस मिल रहा है, इसमें तो एस के बाद आपको चेक करना है कि कौन हम लोगों का, उसके बाद आपको देखना है कि एबीसीडी में सबसे पहले कौन होगा। डिक्शनरी में सबसे पहले ए वाला वर्ड रखते हैं, फिर बी वाला, फिर सी वाला, इस तरीके से कहाँ तक दोस्तों जेड तक रखते हैं। तो ये बात आप जानते हैं, अगर नहीं जानते तो जान लीजिए कि पहले ए वाला वर्ड आएगा, फिर बी वाला, फिर सी वाला, फिर डी वाला, तो इस तरीके से हम लोग रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कौन सा वर्ड हम लोगों का सबसे पहले रखा जाएगा। तो ये देखिए कि एस के बाद ओ आ रहा है, तो यहाँ पर हम लोगों का एच आ रहा है, उसके बाद हम लोगों का इसमें भी एच आ रहा है, इसमें एन आ रहा है। तो हम लोगों का एच ए बी सी डी में पहले आएगा, तो एच के बाद देखिए इसमें ओ आ रहा है, इसमें क्या आ रहा है दोस्तों, ए आ रहा है। तो हम लोगों का यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन जो है पहले स्थान पर होगा, यानी कि ये जो है एस एच ए उसके बाद आर और पी, ई क्या आएगा दोस्तों हम लोगों का पहले आएगा, यानी ये वाला ऑप्शन हम लोगों का पहला नंबर पे आएगा, ठीक है, इसको ले लिए। उसके बाद अब देखिए हम लोगों का एस एच यानी कि हम लोगों का इधर तो ओ ओ आ रहा है, तो हम लोगों का यानी कि इसके बाद आएगा दोस्तों दूसरा स्थान पर आ जाएगा एस एच ओ सी और के, यानी ई आएगा दोस्तों दूसरा स्थान पर। डिक्शनरी में जब रखेंगे तो पहले स्थान पर इसको रखेंगे, उसके बाद हम लोगों के सामने दूसरे स्थान पर इसको रखेंगे। अब देखिए अब ई दोनों ले लिया, अब तीसरे स्थान पर कौन आएगा, एस ओ आ रहा है और उसके बाद एन आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हम लोगों का कौन सा आना चाहिए कि एस उसके बाद ओ आ रहा है और यहाँ पर कौन आ रहा है दोस्तों, एन आ रहा है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए कि हम लोगों का कौन सा होना चाहिए कि तीसरे स्थान पर शब्दकोश में दोस्तों अगर यहाँ पर देखा जाए कि तीसरे स्थान पर कौन सा आना चाहिए, तो ये देखिए जैसे कि एस और एच, तो एस एच तो आ गया, सब में हम लोगों का क्या हो गया दोस्तों, कॉमन हो गया। बेसिक बात को आपको समझना है, रटना नहीं है। तो देखिए बस आपको तरीका समझना है दोस्तों कि कैसे इस प्रश्न का आंसर किया जाएगा। ये देखिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर कॉमन जो वर्ड है एस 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 सब में कॉमन है, तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपको देखना है दोस्तों कि ए बी सी डी में सबसे पहले कौन आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर जैसे ही देखेंगे कि हम लोगों का ए बी सी डी में सबसे पहले कौन आएगा, तो यहाँ पर ओ आ रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पर हम लोगों के सामने क्या आ रहा है दोस्तों, एन आ रहा है, और यहाँ पर हम लोगों के सामने एच आ रहा है, यहाँ पर एच आ रहा है। तो पहले एच वाला आएगा, तो एच में भी देखिए दो में दो ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन दोनों में एच के बाद देखिए ए आ रहा है, यानी पहला नंबर पे ये आएगा, दूसरा नंबर पे ये आएगा, उसके बाद देखिए तीसरा नंबर पे हम लोगों का कौन सा आएगा दोस्तों, ये वाला आ जाएगा, यानी कि हम लोगों का तीसरा नंबर पे कौन आएगा, ये वाला आएगा, और चौथा नंबर पे कौन आएगा दोस्तों, ये। तो इस प्रश्न का आंसर यानी तीसरे स्थान पर कौन आएगा दोस्तों, यानी कि चौथा वाला ऑप्शन। तो पहला ऑप्शन में रखा, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर एक क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी चौथे नंबर पे कह रहा है कि हम लोगों का यानी कि शब्दकोश में तीसरे स्थान पर कौन आएगा, तो तीसरा स्थान पर जब डिक्शनरी में रखेंगे तो चौथा वाला जो ऑप्शन है दोस्तों हम लोगों का वो तीसरे स्थान पर आ जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूजन करेंगे ही करेंगे, ये बात तय है कि सर इस प्रश्न का आंसर कौन सा होगा, हमको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। इसीलिए आपको बता रहे हैं कि सबसे पहले देखिए आप एस एस कॉमन है तो इसको आप हटा दीजिए, इससे कोई मतलब है ना। उसके बाद चेक करना है कि ए बी सी डी में सबसे पहले ए से लेकर जेड तक कौन पहले आ रहा है, तो देखिए इसमें ओ आ रहा है तो ओ थोड़ी आएगा, इसमें देखिए एच एच तो एच वाला पहले ना आएगा, ओ और एन तो बहुत दूर है, तो एच दोनों ऑप्शन में आ गया दो और तीन में, तो इसमें ओ आ रहा है, इसमें ए आ रहा है, तो पहला पहला नंबर डिक्शनरी में इसको रखेंगे, फिर दूसरा नंबर में इसमें इसको रखेंगे, और फिर हम लोगों का तीसरा नंबर पर इसको रखेंगे दोस्तों, क्योंकि देखिए एस के बाद एन आ रहा है, यहाँ पर एस के बाद ओ आ रहा है, उसके बाद इसको रखेंगे चौथा, यहाँ कर रहा है तीसरे नंबर पे कौन रखेंगे, तो चौथा वाला ऑप्शन आ रहा है, तो इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या होगा दोस्तों, सही होगा।
अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने चौदह नंबर क्वेश्चन दिया है, काफी इंपॉर्टेंट। देखिए कह दिए गए समूह में विषम की पहचान करें। विषम का मतलब ये होता है कि चार में से तीन तरीके से समान है, एक अलग है, कौन सा अलग है दोस्तों, वही बात आपको बताना है। ये देखिए सबसे पहले हम लोगों का क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। उसके बाद हम लोगों के सामने क्या आता है दोस्तों, घन। अगर ई नहीं दिखेगा तो फिर आपको क्या लगाना होता है, अभाज्य संख्या लगाना होता है। अगर ई भी नहीं दिखेगा तो फिर आपको क्या लगाना होता है दोस्तों, सम और विषम। अगर एकदम तरीका आप रट लीजिए, अगर ई भी नहीं दिखेगा तो फिर आपको क्या लगाना होता है, विभाज्यता का नियम। अगर ई भी नहीं दिखेगा तो फिर आपको क्या लगाना होगा, अंकों पर आधारित। तो इस तरीके से करना होगा। यहाँ पर बहुत सारा स्टूडेंट गलती करने लगते हैं कि पहला रूल लगा देते हैं, फिर दूसरा ऐसे नहीं लगा के जॉन मन तोन रूल लगा देते हैं और कमेंट करने लगते हैं कि सर इस प्रश्न का आंसर तो ये होगा, इस प्रश्न का आंसर तो वो होगा, क्योंकि उसको लॉजिक ही नहीं मालूम आखिर कैसे करेंगे। तो यहाँ पर पहले वर्ग और घन देखना होगा, नहीं दिखेगा तो अभाज्य संख्या। तो पहले ही हम लोगों का वर्ग दिख रहा है कि नौ सर हम लोगों का क्या है, एक वर्ग है। और किसका वर्ग है दोस्तों, यहाँ पर देखा जाए तो ये तीन का हम लोगों का क्या है, स्क्वायर है। तो इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। लेकिन बाकी कोई वर्ग नहीं है, बल्कि नौ हम लोगों का क्या है दोस्तों, वर्ग है। यहाँ पर लिख दिया कि नौ हम लोगों का वर्ग है, यानी तीन का स्क्वायर है, यानी कि एक क्या है दोस्तों, वर्ग है। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। विषम का मतलब ये होता है कि चार में से तीन समान है, तो ये सभी कोई वर्ग है ये नहीं, बल्कि वो वर्ग है। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या होगा दोस्तों, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हम लोगों के सामने पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन दिया है कि कथन और निष्कर्ष वाले कह रहा है कि धार्मिक शिक्षा जीवन को क्या कर रहा है दोस्तों, यहाँ पर लिखा है कि प्रबोधित करती है। तो ठीक है, धार्मिक शिक्षा जो है जीवन को क्या करता है, प्रबोधित करती है। सभी धार्मिक नेताओं, यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों, सभी धार्मिक नेताओं ने भाईचारे की शिक्षा दी है। तो सभी धार्मिक नेताओं, जितने भी धार्मिक नेता है उसने क्या किया, भाईचारे की शिक्षा दी है। निष्कर्ष देखिए, हमें धार्मिक होना चाहिए, तो ये बात बिल्कुल सही कह रहा है दोस्तों। कह रहा है कि धार्मिक शिक्षा जीवन को क्या करते हैं, यानी जीवन के बारे में बता रहा है कि धार्मिक शिक्षा जो है जीवन को प्रबोधित करते हैं, यानी कि जीवन जीने का एक सहारा मिलता है दोस्तों, अच्छी भावना करती है। इसीलिए यहाँ पर पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। कह रहा है कि हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों, धर्मांधता कुछ धार्मिक नेताओं की देन है। ये कैसे कह सकते हैं हम लोग, यानी कि धार्मिक जो है नेताओं की देन है, क्या धर्म जो है नेता ने, नेता लोग दिया है, तो ऐसा हम लोग थोड़ी कह सकते हैं। वहां पे कह रहा है कि सभी धार्मिक नेताओं ने भाईचारे की शिक्षा दी है, यहाँ पर थोड़ी लिखा है कि धर्मांधता कुछ धार्मिक नेताओं की देन है, ये बात गलत हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर केवल निष्कर्ष ये निकाला जाएगा। यहाँ भी बहुत सारा स्टूडेंट कंफ्यूजन करने लगते हैं, जौन मन तौन टिक करने लगते हैं कि इसका आंसर ऐसे होगा, लेकिन आप अगर कथन को ध्यान में रखकर सोचेंगे तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। लेकिन वहां पर लिखा है कि धार्मिक शिक्षा जीवन को प्रबोधित करते हैं।
उसके बाद करा कि सभी धार्मिक नेताओं को भाईचारे की शिक्षा दी है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वही करा कि धर्मांतता कुछ धार्मिक नेताओं की देन है। तो हम लोग ये बात कैसे कर सकते हैं कि धार्मिक नेताओं की ही देन है, तो इसीलिए दूसरा गलती होगा, पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों 16 नंबर अभी उधर करवा चुके थे, तो यहाँ पर टाइपिंग में हुआ था, अभी जो बता चुके थे, तो 16 के बाद इसको छोड़ दिया जाए, बल्कि यहाँ पर 17 पे आज आ, आ जाए। तो यहाँ पर कह रहा है कि दिए गए समूह में भिन्न की पहचान करें। भिन्न का मतलब ही और विषम का मतलब ही वही होता है दोस्तों कि चार में से तीन तरीके से समान है, एक अलग है, तो कौन सा अलग है यही बात आपको बताना है। तो ये देखिए जैसे स्कूल है, प्रिंसिपल है, शिक्षक है, छात्र है, तो कौन सा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों कि शिक्षक हो गया, प्रिंसिपल हो गया, छात्र हो गया, ये सभी हम लोगों का क्या हो जाएंगे दोस्तों, स्कूल में आते हैं, यानी स्कूल के अंतर्गत। इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए ना, हम लोगों का प्रिंसिपल हो गया, शिक्षक हो गया, छात्र हो गया, ये सभी स्कूल के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। विषम या भिन्न जो भी रहे इसका मतलब ही वही होता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार है दोस्तों, सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, बगल में घंटी का निशान दिख रहा होगा, ऑल वाला सेलेक्ट कर देना। सब्सक्राइब करना कभी मत भूलिए, क्योंकि हमारा चैनल एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट, उस तरह कंटेंट क्वेश्चन करवाते हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट करते हैं। ओके दोस्तों, thank you. फिर आप लोगों से अगले video में मुलाकात होगी।